अतिरिक सुरक्षा के लिए डीप एक्स्ट्रा कवर पर फील्डर लगाया गया है दोरन का कॉल बढ़िया रणिंग दोनों बल्ले बाजों की विकेट के बीच बढ़िया शॉर्ट इसे रोख पाना को मुश्किल है बहुत ही खुबसूरत शॉर्ट इतना आसान नहीं है इस शॉर्ट को एक्जिक्यूट करना क्या बल्ले बाज एक और बाउंडरी का प्रयास करेंगे देखते हैं अच्छा शॉर्ट लेकिन सिंगल ही मिलेगा सिंगल्स और डबल्स लिमिटेट ओवर्स फॉर्माट में काफी जरूरी है उन्दा शॉर्ट गेनबास की कोई गलती नहीं मगर फिर भी चार रन खुबसूर्ट शॉर्ट बाट्समन अपनी खुबियां दिखाते हुए बड़ी अच्छी बाटिंग फॉर्म में लग रहा है बल्ले बाज स्पिनर्स को बड़ी खुबसूर्टी से खेलते हैं ये बल्ले बाज गैप में खेलने की अच्छी कोशिश लेकिन फील्डर वहां मौजूद बोलिंग में बदलाफ तेज गेंदबास का आगमन इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेंदबाजी करनी होगी यहां बढ़िया शॉट अगर तेज दोड़िंग तो दोरन मिल सकते हैं यहां बहुत ही बढ़िया फील्डिंग ऐसी फील्डिंग से टीम का आत्मबल बढ़ता रहेगा बहुत ही बढ़िया तालमेल दोनों बल्लेवाजों की बीच में अच्छी रणी मिट्वीन दे विकेट्स पढ़िया शॉट बस सिंगल मिलेगा यहां टीप पॉइंट पे फील्डर लगाया है कप्तान ने सिधा फील्डर के पास खेल दिया है गैप ढूनने में असमर्थ पिछले कुछ मैचों में बहुत ही बेरहमी से दुलाई की है फास बोलर्स की इनोंने हेलारान तेजी से लेते हुए है बहुत ही बड़ी अताल मेल दोनों बल्लेवाजों की बीच में अच्छी रनी मिट्वीन दे विकेट्स टारेक्ट हिट फील्डर का और एक बहुत ही महत पूर्न विकेट्स निराश होकर पैवलियन की तरफ लटते हुए बेकार में विकेट्स दे बैचे यहां जरूरत नहीं थी इस रन की स्पिनर को दूसरे छोड से लाया गया है समझ नहीं आया हमें क्या करना चाहते थे बल्लेवाज इन्हें वापस पविलियन लौटना पड़ेगा गैप में खेल दिया है क्या ये दो रन ले सकते हैं यहां बढ़िया रनिंग दोनों बल्लेवाजों की विकेट के बीच बहुत ही आकरामक बल्लेवाज है ये विशो क्रिकेट में अपनी चतुराई से बल्लेवाज को चार में फासाइन होने बढ़िया गेंदबाजी बहुत ही खराब शॉर्ट ये तो गेंदबाज ने चक्रव्यू रच रखा था जिस तरह मचली फसती है जाल में उसी तरह बल्लेवाज फस गए इनके जाल में बहुत ही कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अमपायर नॉट आउट देते हुए बल्लेवाज तयार अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए बॉल हवा से बाते करती हुए सीधा बॉंडरी लैंग के पार छे रण शॉट अलफाज कमपड़ जाए इस शॉट का वर्नन करने में यह एक ऐसे बल्लेवाज है जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेंद कहां मारेंगे बहुत ही बड़ी अताल मेल दोनों बल्लेवाजों की बीच में अच्छी रणी मिट्वीन दुट्विकेट्स दो रण का कॉल बहुत ही बड़ी अताल मेल दोनों बल्लेवाजों की बीच में अच्छी रणी मिट्वीन दुट्विकेट्स बोलर को अपनी लाइन एन लेंथ सटीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ दमदार शोट जिस तरफ इनोंने मारा है उस तरफ की बाउंडरी बाकी के बाउंडरी के मुकाबले बहुत ही लंबी है दर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे छका मार देंगे ये गेंद फिर से डालने पड़ेगी वाइड बॉल ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवक करके आना बले बास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है बिल्कुल भी जरूरत नहीं थी यहां ये शॉट खेलने की लगता है अपनी एकाग्रता खो बैठे पहला रन तेजी से दोड़ते हुए दूसरे रन की कोशिश होने चाहिए यहां बहुत ही बड़िया फिल्डिंग का प्रदर्शन जो मदद इस गेंदबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा काफी तेज दोड़ लगाई है पहले रन के लिए यहां हमेशा दूसरे रन की तलाश में यहां दोनों बल्ले बास फिल्ड के हिसाब से गेंदबाजी करनी होगी यहां रन रेट को नियंदरन में लाने के लिए नजाकत से खेला एक रन के लिए अभी तक का खेल देखके लग रहा है कि यह पिच दोनों बाटिंग और बोलिंग के लिए परयाप्त है तेज के इंदबाज वापस आते हुए क्या मैच देखने मिल रहा है हमें यहां दर्शक इस मैच का पूरा अलुफ्ट उठा रहे है कुछ अलक करने की कोशिश में गेंदबाज अपनी लाइन नहीं पकड़ पाए वाइड बॉल डीप पॉइंट पर फील्डर लगाया है कप्तान ने महतरीन गेंद बॉल बॉल बचे बल्ले बाज उठा के खेल दिया है गैप में गई और ये बैतरीन चौका इन्हें अपने लाइन और लेंग्ध को यहां नहीं पॉल ये दो रन ले सकते हैं यहां बल्ले बाज एक दूसरे को मुबारक दे कर अपनी जीत की खुशी मत्राइब लेंग्ध